हेलो बेंट्स मेरा नम प्रीदम सरें और आपको पता होगा कि मॉटण के फिरेंगें चुट्टिया वेसे वेस्ट हो रहे हैं तो इसका आच्छे से उप्योग कीजिए और नेक्स येर का कुछ पढ़िए हेलो बेंट्स आज हम सेवंद के विए सेवन्त स्टेंडर का मैस का एक पार्ट है पारणे करने वाले सकर्णे मैस में प्रकियए स्टेंडर दिविजन कैसे करना है उसके बारे में पढ़ने और आज हम मल्टिप्लिकेशन के बारे में पढ़ेगे तो रूल्स क्या है मल्टिप्लिकेशन के तो अगर दो इंटिजन नंबर का अगर हम मल्टिप्लिकेशन करेंगे तो पहला नंबर माइनस है दूसरा नंबर माइनस है तो अगर आपका पहला नमबर का sin plus है और दुसरे नमबर का minus है या फिर पहले नमबर का minus है दुसरे नमबर का sin plus है तो उसका answer बानेवाद है minus एक फूर रूल से अभी हम कुछ question को solve करेंगे तो देखो दो नमबर का multiplication करने वाद है दो integer का minus 5 और minus 3 कि यह ल याग तो पहले 5 और 3 का माल्टिप्लिकेशन क्या आता है जा 15 एंसर आएगा 15 और इस 15 का संय रहेगा माइनस और दो नमबर पहला और नमबर का संय ये माइनस नहीं माइनस ऐसे उसका एंसर आएगा plus तो इसका सं gegen आएगा plus तो दूसरा आपको विए देखेंगे माइनस 6 और माइनस 1 6 वन जा 6 और माइनस माइनस का मल्टिफिकेशन करेंगे तो प्लस अब देखेंगे 7 वन जा 7 और दूसर नंबर 1 ही 7 और 7 और 7 और माइनस और यहां पे कुछ साइन नहीं मतलब प्लस ही माइनस और प्लस का मल्टिफिकेशन माइनस तो माइनस 1 तू 4 इन्टू माइनस 1 तो 1 तू 4 इन्टू 1 कितना आता है 1 तू 4 ठीकि 124 से 1 को मल्टिफिलाई करेंगे तो 124 आता है और माइनस और माइनस का मल्टिफिकेशन करेंगे तो प्लस यहां पर देखेंगे 63 और 7 का मल्टिप्लिकेशन करेंगी यहां पर में करता हूँ 63 इंटु 7 तो 7 7 जा 49 9 क्यारी 4 7 6 जा 42 42 and 4 46 ट्रैंस रहेगा 4 69 और माइनस माइनस का मल्टिप्लिकेशन प्लस इस तरीके से आपको यह स्वाल करना है आपको और 7 स्टैंडर के लिए मैस का हमने पड़ा आपको सॉल करना है पेज नंबर 12 तो आप इस चुट्टी का अच्छे सा उप्योग करें और अपना जो 7 स्टैंडर का कुछ पढ़ाई करते रहे है तो घर में रहे हैं सेव रहे हैं ठैंक्यू